आज अपने नमकदानी बनावता सीखे चे नमकदानी लगलग खिस्समसे वन ही सके चे तमें चाहो तो बेस बलेंगेन बेस न उपर भी बनावी सको चो गड़ी मुकी ने या पछी डिफ्रेंट टाइप न शेपस न उपर भी तमें कोई डेकरटिव फ्लावर मुकी ने या पछी मैंगो ना शेप बनावी ने फ्रूट्स ना या वेज़िटेबल ना कोई भी शेप मुकी ने तमें इनने डिफरेंट स्टाइल से बनावी सको छो नमकदानी नो मोल बनाऊता अपने सिखाऊ छो एना माटे अपने एक लुओ लेवानो रोठी ना लुओ जितनो एक साइज नो आटा डव लेवानो अपने अने एना सेंटर माँ फिंगर से पेला धीरे-धीरे होल करवानो अब होल था उशुरू थे जासे धीरे-धीरे-धीरे जेम अपने कचोड़ी बना विये या कोई चीज नी फेलिंग कर गये छे यह माँ केम अपने राउंड करता जीए अने या शेप आउतो चलो जासे अपनो अपनी कचूरी तयार थे जासे अब कचूरी ने आप दिफरेंट तरह से डिजाइन करी सकोचो चाहो तो तूटपिक से ना अंदर साइड्समा आवर तो आएक डिफरेंट लुक नी तयार थे जासे अकट्स ने अपने हलका हलका सा पिंच करेशू जहाँ अपने पैटल्स यहाँ शेप आया चे इने हलका हलका पिंच करी ने इना शेप आपता जाई सू नमगदानी नो बेस बनाओं माटे अपने लभो लेवा नो ऐनी साइज अपना नर्मल जे रोटी करी छे एना कटा थवड़ों मुटी रोटी जेंच पराठों करी छेए साइज नो और अने पेला जैना ऊपर अपने बेस बनावी राच्छँ चाहो त अपने हाँ प्रेस करी नख्योंने रोटी ने रोटी जे शेप आने आपी सको शो या पची कोई फ्लैट अपने कई भी प्लास्टिक नूँ सर्फेस एवी लेगे जे प्लेन होई एना उपर अपने वेसलीन से ग्रीज करी सो सर्फेस ने अने इना उपर अलबो मुकी सो अने कोई भी वेलन जे अपने जमन मां रोज यूज ना करता होई ये वेलन लेवानी इने भी वेसलीन लगेने ग्रीज करवानू अने इना से अपने जेम रोटी वनिये छे एम थोड़ू एने फ्लैट वनी लेवानू पर आ घनू पतलू नही यह वो साइज एनों बेजनों होई ताकि यह सुखाओ पछी यहनों शेप खराब ना थाई पतलू थे जासे तो तो मारों शेप तेलों मेरों थिया सा बेजनों पापर जेव वली जासे एहमां अपने आवे आ राउन अपनों वेलन वनी के लिदो आवे आने अपने चाहिए डिफ्रेंट शेपना कटर्स इने भी वेजली लगा वी ने पहला ग्रीस लगा वी लो यह बने साइट पर अन्या कटर से इने कट करें से कुछ राउंड शेप राउंड वालू या पची हाट शेप या फ्लावर शेप जी भी आपने लेव हुई इने आराउंड शेप से अप या शेप से भी आप शेप आपी सको जो आने तरह तमार वा बेस अख्वावर शेप नू कट आ यासे और कटर्स ना होई तो हुआ किसमना फ्लावर शेप आपी सको जो हाप हलका हलका हाथ से तूट्पिक लेए इने यह जरा जरा सू एजेस पर प्रेस करी शेप आप पैट आप कोई भी प्लेन जगा पर मुखो एना कपडु बिचावी ने या कोई भी कपडु या थर्मा को नी प्लेट हो इना मुखी ने आप सुखाओ तो आप कोई भी वस्तु से चिटक से नहीं कपड़ा पर ऐजीली मुखी ने सुख़ी जासे हलकी धूप जहां आउती हो भा मुखो यह रूम टेंपरेचर पर भी मुखी सको चो हमना वर्साद मा आने सुखवाने टाइम लागे चे तो इने वर्साद ना सीजन ना अंदर इना मा थोड़ो वकत लागी जाई चे आम नॉमली आप आने इसली रूम टेंपरेचर अपना र बन्ने ने अटाइच करवानू ए बन्ने ने अटाइच करवा माटे पिला अपने एक सादो डव ले उपर से जे नामा कलर मिक्स नती करो जे अपने फर्स डव बनावेलो आने विदाउट मिक्सिंग कलर जे प्लेन डव होई छे ए सुखा पची थोड़ो ट्रांस्परेंट लुकावी जाई छे हमना वाइट लागेश अपने एक लागेश कलर मिक्स करू छे बटा आना मा कलर मिक्स नती करू अपने आ सादो डव लगावी छे विदाउट कलर नो एनने फिला फ्रेविकोल लगावी से बेज ना उपर जे सुखू बेज छे अपना पासे आने आ टोरी ड्राय थेगी छे एनने ना उपर अटेच करीने चिटकावी देशू अवे आपनी आ आने सूखवा देशू अने आने साथे डेकोरेट भी करी सके छे जे माने अपने डेकोरेट करू छे तो आ स्टाइल से डेकोरेट करू होई तो पाछी अपने थोड़ू सादो आ आ ड्रावव लेवानों नानों आनने जे जगह पर सजाऊ शे महां पर आ फेवीकोर लगाईू पर या डाव मुकू अने आ डाव ना उपर पाछी अपने फेवीकोर लगावी सू आ फेवीकोर लगावा पछी पछी अपने ये कलर आना साथे color combination आना उपर जाता होई ये हाँ फेविकोल लगए ने लीव्ज आने फ्लावर्ज ने अटैच करा छे चाहो तो थोड़ा रेडिमेट पोलन्स आवे छे जे एना से भी आने डेकोरेट करी सको छो सगली बस्तू एक भी जा साते फेविकोल से इजीली स्टिक थाई जाई छे बसी डव तमारों जोवाव ना जोए अने अने अजी आपने जे भी फ्लावर्ज लीव्ज या पोलन्स जेना से भी डेकोरेट करू होई डिफर्ट डिफर्ट स्टाइल ना तो फेविकोल लगा भी अने?